आज सलाहालेकूँ मैं वापिस आ गई आप सब के सामने एक नए वीडियो के साथ आद मैं शेयर करूंगी कि मेरा खाने का रूटेन कैसा है मैं सुबह में उटके मैंने पहले तो मेरे नमाज है तिलावत है कुरान सरी के तिलावत करने के बाद मैं एक मुठी चाना खाऊंगी और चाना खालेने के बाद फिर मैं एक्सरसाइज करूंगी एक्सरसाइज हो जाती है उसके बाद मैं कुछ फल खालूंगी और फल खाने के बाद मैं थोड़े थोड़े वक्त खाते हूं, फल खालोंगी फिर उसके बाद फिर मन में आया तो अंडा खालोंगी नए तो एक गिलास दूद ले लोंगी, वही मेरा नास्ता है, वही नास्ता इतना हमारा देड़ बजे तलक मैं फिर खाना खाऊंगी मैं, जोहर की नमाज पढ़ने के बाद खाना खाऊंगी, और खाने में मेरा दो रोटी, सलाड और थोड़ा चावल, डाल, जो भी है, मैं हरी भाजी जादा पसंद करते हूं, हरी भाजी हमें बहुत पसंद है, और तेल की तली हुई पूड़ी तो मैंने कभी खाया ही नहीं, मुझे पसंद नही तली रिफाइन तेल, हाँ सर्थो के तल मुझे बहुत पसंद है, यहां का सर्थो का तेल भी अगर है तो ठीक हे रिफाइन से चाए, नहीं तो दू घाए तो दो जातीcentered हुए तो मैं घर का तेल सर्थो का निकालकी मैं उसी मैं ख़ाणा खाती हूं, पेवर सर्थो के तल मै मैं खाना खाती हूं are in मेरा वही दू रोटी थोड़ा सचाल दुपयर में or साम को फिर मुझे एक रोटी चाहिए थोड़ा सचाल्य Stevens all ऌै और ज्यादा मसवादा तेल मुझे नहीं सहीडा मुझे नहीं फ़सन आफ फिर खाना खालेने के बाद मुझे साम में फिर आधा गंटा के लिए मुझे वोकिंग करूंगे मैं साम को वोकिंग करने के बाद मैं आऊंगे जल्दी सो जाना चाहती हूं लेकिन यहां बंबे में तो डेली बारा बच जाता है तो इस तरह मेरा रूटीन है, डेली का, और मुझे डेली एक, कोई एक नया नया काम मुझे करना चाहिए, कुछ भी दूनते रहूंगे कुछ नया काम, क्योंकि मुझे बैटना बहुत उल्जन होता बैटने से, मुझे कुछ नया काम चाहिए, हमेशा नया काम करती रहूं, कुछ नया कुछ, मुझे बहुत उससे एनरजी मिलती है, हम अतलास में रहती हूं कि अब कौन सा नया काम करूं, उसमें मुझे अच्छा लगता है, दिल को खुशी कहुशती है मुझे, और मन खुश रहेगा, तो सबसे बड़ी दावा वही है, कि इंसान जो भी करे, इंज्वाइ करके करे, और मन में खुशी हो, और अच्छा लगे उसके मन को, अब इसके बाद, फिर वही मेरा रूटीन, कुशने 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 कुश मुझे, हर दिन नया कम चाहिए मुझे, तो वो इसके अंदर मेरा मन लगा रहता है, हमें चाहती नहीं हूँ, कि मैं हर दम बैठूँ, और सबसे बड़ा नुकसान हमारे यही है, कि जब हम एकदम बैठने के कुशिस करते हैं, हम बैठ जाते हैं, सोफे कर, तो वहीं से हमें बीमारी लगना सुरू हो जाती है, तो पिलिज अपने आपको हमेशा एक्टिव रखें, और ज़्यादा ज़्यादा अपने आपको एकदम महनत से थोड़ा ले जाए, महनत के तरफ ले जाए, हाथ पर हिलाने के कुशिस करें, क्योंकि एकदम बैठ जाना ही हमारे लिए नई बीमारी के वजह है, तिसलिए हम हमें से बेठना नहीं, भले बेटी हो, गर में सब हो, जो हमारे लाइक है, वह हमें करते रहना चाहिए, अगर वो भी काम नहीं है, तो हमें exercise, ओ केंग और एकसाइसाइट मेरा पहाचोटाइम की नमाज है। बाकि अगर वहने जिस रिलिजन को फोलो करते हैं। उन सब के लिए हमारे सिनियर सिटिजन के लिए बहुत सरा काम है। हम कहीं भजन में चले जाएं। हम चले जाएं बहुत हैं। लेकर कहीं अपने गुरुप को लेकर हम कोई नया टॉफिक पर बात कर सकते हैं और अच्छी बाते करें जब भी करें अच्छी बाते करें ताके उससे हमको कुछ सेख मिले अब आप और दूसरे वीडियो में मिलते हैं इंशा अल्ला